नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Khushhal_zindagi में। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं महाशिवरात्रि के बारे में और आज की वीडियो में हम खास आपको बताएंगे कि महाशिवरात्रि कब पड़ने वाली है 2023 में, इसकी तारीख, इसकी पूजा विधि और साथ ही साथ इसका शुभ मुहूर्त भी। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो हिंदू पंचांग के अनुसार हर साल फाल्गुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाता है और इस दिन भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का विवाह हुआ था और इस दिन शिव जी के भक्त श्रद्धा और विश्वास के साथ व्रत रखते हैं और विधि विधान से उनकी आराधना करते हैं। और हिंदू धर्म में मान्यता है कि महाशिवरात्रि के दिन भगवान भोलेनाथ पृथ्वी पर मौजूद सभी शिवलिंग पर विराजमान होते हैं और इसीलिए मान्यता है कि महाशिवरात्रि के दिन की गई शिव की उपासना से कई गुना अधिक फल मिलता है और भगवान शिव और माता पार्वती की विवाह का ये पावन दिन शिव पार्वती कृपा पाने के लिए सबसे उत्तम दिन माना जाता है। और ऐसे में चलिए जानते हैं कि इस साल महाशिवरात्रि की तिथि क्या है, उसकी पूजा विधि और महत्व। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं महाशिवरात्रि 2023 की तिथि के बारे में और इसके शुभ मुहूर्त के बारे में। तो पंचांग के अनुसार फाल्गुन मास की चतुर्दशी तिथि को यानी कि 17 फरवरी की रात आठ बजकर दो मिनट से शुरू होगी और ये 18 फरवरी की शाम चार बजकर अट्ठारह मिनट पर समाप्त होगी। और ऐसे में उदय तिथि को देखते हुए इस साल महाशिवरात्रि का पर्व 18 फरवरी 2023 शनिवार को मनाया जाएगा। तो चलिए हम बात कर लेते हैं व्रत पारण मुहूर्त के बारे में। तो महाशिवरात्रि का व्रत रखने वाले जातक अगले दिन यानी कि 19 फरवरी को पारण कर सकते हैं और महाशिवरात्रि व्रत पारण का शुभ समय 19 फरवरी की सुबह छः बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर के तीन बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं महाशिवरात्रि की व्रत विधि के बारे में। तो महाशिवरात्रि के दिन प्रातःकाल सुबह उठकर स्नान आदि करके पूरी श्रद्धा के साथ भगवान शंकर के आगे व्रत रखने का संकल्प लें और संकल्प के दौरान उपवास की अवधि पूरा करने के लिए भगवान शिव का आशीर्वाद लें। तीसरा, इसके अलावा आप व्रत किस तरह से रखेंगे यानी कि फलाहार या फिर निर्जला, ये भी संकल्प लें। इसी के साथ मैं आपको बताती हूँ महाशिवरात्रि की पूजा विधि के बारे में। तो महाशिवरात्रि की पूजा करने के लिए सबसे पहले भगवान शंकर को पंचामृत से स्नान कराएं। दूसरा, साथ ही साथ केसर के 8 लोटे जल चढ़ाएं और पूरी रात्रि का दीपक जलाएं। इसके अलावा चंदन का तिलक लगाएं। उसके बाद बेलपत्र, भांग, धतूरा भोलेनाथ की सबसे पसंदीदा चढ़ावा चढ़ाएं और इसलिए 3 बेलपत्र, भांग, धतूरा, जायफल, कमल गट्टे, फल, मिष्ठान, मीठा पान, इत्र व दक्षिणा चढ़ाएं और सबसे बाद में केसर युक्त खीर का भोग लगाएं और सबको प्रसाद बांटें।
तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा। मैं मिलते हैं आज से अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और अपना ध्यान रखें।